नमस्कार दोस्तों, मैं Bharti Bhawsar Kha Pee Lo kitchen में आपका बहुत बहुत स्वागत करती हूँ। सबसे पहले तो आप मेरे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए, वीडियो पसंद आए तो लाइक कीजिए, शेयर कीजिए। तो आज हम बहुत ही टेस्टी Patal bhaji बनाएंगे। ये महाराष्ट्र की फेमस भाजी है, इसको palak ki curry भी कहा जाता है। तो चलिए वीडियो स्टार्ट कर लेते हैं। तो ये मैंने एक कटोरी चने की दाल ली है, इसको भिगो दिया था पाँच छः घंटे के लिए। और ये फली दाने लिए हैं, आप चाहें तो इसको भिगो भी सकते हैं। और जो पालक ली है वो एक गड्डी ली है मैंने। तो ये चने की दाल जो भीगी हुई थी तीन से चार घंटे के लिए भिगो दी थी। आप फली दाने भी भिगो सकते हैं, नहीं तो कच्ची भी डाल सकते हैं, कुकर में बफ जाएंगे। वैसे भी हमको सीटी लेना है। और ये एक गड्डी पालक की ली थी हमने, इसको भी काट कर धो लिया है, साफ़ कर लिया है। और इसको अब हम ये सभी सामग्री को एक कुकर में डाल दिया है। और अब मैं, आप यदि इसमें लहसुन डालना चाहते हैं तो लहसुन डाल दीजिए, बिना लहसुन के भी ये बनती है। तो ये मैंने दस बारह लहसुन की कली डाल दी है, इससे बहुत अच्छा फ्लेवर आता है। और साथ ही मैं इसमें मैं दो हरी मिर्च डाल दूँगी, आप कम या ज़्यादा भी कर सकते हैं। ये देखिए फ्रेंड्स, बहुत ही टेस्टी लगती है। और अब मैंने इसमें एक गिलास पानी डाल दिया है, क्योंकि पालक में ऑलरेडी पानी होता है। और साथ ही मैं इसमें हींग भी डाल देती हूँ। ये देखिए मैंने इसकी ये सब तैयार कर लिया है। अब मैं इसमें हल्दी पाउडर डाल देती हूँ आधा चम्मच के करीब। कुकर बंद कर दिया है। कुकर में कम से कम तीन सीटियाँ हम ले लेंगे। तो तीन सीटी हमने ले ली है। इसके बाद पालक कुछ इस टाइप से हो गई है, ये Patal bhaji बन रही है। इसमें हम एक चम्मच के करीब बेसन डालेंगे। आप आधा कटोरी भी चने की दाल ले सकते हैं। आप पालक और दाल को जिस हिसाब से सेट करना चाहते हैं कर सकते हैं, दाल की क्वांटिटी कम भी कर सकते हैं। तो मैंने इसमें दो चम्मच के करीब बेसन डाल दिया है। आप चाहें तो इसमें बेसन की मात्रा कम भी कर सकते हैं, क्योंकि हमको जो छाछ डालेंगे अब हम इसमें, ये हमने एक कटोरी के करीब दही या आपके पास बटर मिल्क हो, छाछ हो, वो भी आप डाल सकते हैं। तो ये रेडी हो गया है। अब हम कढ़ाई गरम कर लेते हैं। इसमें हम दो चम्मच के करीब तेल डाल दिया हमने। इसकी हम जो है तड़का तैयार करेंगे। तो तेल हमारा गरम हो गया है। अब हम इसमें राई और जीरा ऐड कर देंगे। जीरा हमने आधा चम्मच के करीब डाला है और वन फोर्थ चम्मच के करीब मैंने राई डाली है। और अच्छा सा तड़का होना चाहिए, क्योंकि तेल अच्छा गर्म होगा तभी इसमें फ्लेवर बहुत अच्छा आएगा जीरे का। अब मैं इसमें धनिया पाउडर डाल देती हूँ, लाल मिर्च पाउडर डाल देती हूँ और हल्दी पाउडर डाल देती हूँ और तुरंत ही इसमें पानी डाल देती हूँ। इस समय आपको गैस की फ्लेम बिल्कुल लो ही रखनी है, क्योंकि मसाले जलने नहीं चाहिए। तो अब मैंने फटाक से पानी डाल दिया है थोड़ा सा। अब मैं ये Patal bhaji जो रेडी थी उसको मैं डाल देती हूँ। तो ये मैं सारी भाजी को डाल देती हूँ। आप इसको थोड़ा गाढ़ा या पतला आपके हिसाब से कर सकते हैं। ये पतली भी बहुत अच्छी लगती है और गाढ़ी भी बहुत अच्छी लगती है। आप रोटी के साथ खाना चाहें तो इसको इतना ही गाढ़ा रहने दीजिए और यदि चावल के साथ खाना चाहें तो थोड़ा सा इसे में पानी ऐड कर सकते हैं। और अब मैंने इसमें थोड़ा सा पानी ऐड कर दिया क्योंकि मैं इसको चावल के साथ सर्व करूँगी। तो अब मैं इसमें थोड़ा सा नमक डालना है। नमक अपने टेस्ट के अनुसार आप डाल सकते हैं, कम या ज़्यादा। तो मैंने इसमें एक चम्मच के करीब नमक डाल दिया है। तो ये हमारी पातळ भाजी बनकर रेडी हो रही है। अच्छे से उबाली आने देते हैं। करीब 10 मिनट के लिए हम इसको उबालेंगे, मीडियम हाई फ्लेम करते जाएंगे और ये हमारी Patal bhaji बनकर रेडी हो गई है। आप इस रेसिपी को ज़रूर ट्राई कीजिएगा। ये पालक की बहुत ही बढ़िया डिश है और बहुत ही टेस्टी लगती है। palak ki curry भी कह सकते हैं इसको। तो आप मेरी रेसिपी को ज़रूर लाइक, शेयर, सब्सक्राइब कीजिए, कमेंट कीजिएगा और मेरे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कीजिए। Thank you for watching.